हेलो नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में कुछ इस प्रकार से बाबा साहेब अंबेडकर जी की जयंती का ग्रुप पोस्टर बनाना सीखेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक आप लोग देखते रहिए ताकि आप लोग भी इस प्रकार से बाबा साहेब अंबेडकर जी की जयंती का ग्रुप पोस्टर बना सको। दोस्तों इस पोस्टर को बनाने के लिए जो भी PNG PLP material use हुआ है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग वहां जाके उसको डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन उसमें एक पासवर्ड लगा हुआ है जो इस वीडियो में आप लोग को तीन स्टेप में मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप लोग को PNG चाहिए तो आप लोग हमारे Teligram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप लोग ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों पोस्टर बनाने के लिए Pixellab App की ज़रूरत पड़ती है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग वहां जाके इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों पोस्टर बनाने के लिए Pixellab App को ओपन कर लेते हैं। एप्लीकेशन को ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे स्क्रीन पे आ जाएगा। यहाँ पे न्यू टेक्स्ट को हम लोग डिलीट कर देंगे। उसके बाद राइट साइड कॉर्नर में ऊपर की साइड पे थ्री डॉट के निशान पे क्लिक करेंगे, नीचे स्क्रॉल करके ओपन PLP file पे डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पे PLP पे क्लिक करेंगे, यहाँ एरो के निशान पे क्लिक करेंगे और जहाँ भी हमने फाइल को डाउनलोड करके सेव करके रखा हुआ है वहाँ से हम लोग फाइल को ओपन कर लेंगे। यहाँ पे बाबा साहेब अंबेडकर PLP पे क्लिक करेंगे, ओपन एंड ऐड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ओके कर देंगे। उसके बाद बैक हो जाएंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा PLP file open हो जाएगा। अब इस PLP file में हमको जो भी चेंज करना है वो चेंज करके हम लोग अपना ग्रुप पोस्टर तैयार करेंगे। इसके लिए प्लस के बगल में जो आइकॉन बना है वहाँ पे क्लिक करेंगे और जहाँ भी हमको चेंज करना है उसे डिलीट करके या एडिट करके हम लोग चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे मैंने बाबा साहेब अंबेडकर जी की फ़ोटो PNG लगा रखा है, साथ ही यहाँ भी मैंने एक और फ़ोटो PNG ऐड किया हुआ है। तो ये दोनों फ़ोटो PNG आप लोग चेंज कर सकते हो और इसकी जगह पे नई फ़ोटो PNG ऐड कर सकते हो। इसके लिए प्लस के बगल में जो आइकॉन बना है वहाँ पे क्लिक करेंगे और जहाँ भी ये फ़ोटो PNG है वहाँ पे डिलीट वाले आइकॉन पे डिलीट कर, क्लिक करके इसे डिलीट कर देंगे। साथ ही दोस्तों प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करके फ्रॉम गैलरी में जाके नई फ़ोटो PNG हम लोग ऐड कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैंने लिखा हुआ है आप सभी देशवासियों को बाबा साहेब अंबेडकर जयंती की हार्दिक बधाई एवं ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों यहाँ पे जो अंबेडकर और शुभकामनाएं लिखा हुआ है वो डीजी फॉन्ट है, तो आप लोग के पास कोई नया डीजी फॉन्ट है तो यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। साथ ही इसका कलर भी चेंज कर सकते हो। इसके लिए प्लस के बगल में जो आइकॉन बना है वहाँ पे क्लिक करेंगे और जहाँ भी ये लिखा हुआ है वहाँ पे अनलॉक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे ए वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, नीचे स्क्रॉल करके कलर वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इसका कलर चेंज कर सकते हैं, जो भी कलर हमें पसंद हो। उसके बाद यहाँ पे ओके कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्लिक करके इसे लॉक कर देंगे। उसी प्रकार से दोस्तों अंबेडकर जो लिखा हुआ है उसका भी कलर हम लोग चेंज कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैंने ग्रुप फोटो फ्रेम लगा रखा है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग अपना, अपने दोस्तों का, अपने गांव वालों का या अपने घर वालों का फ़ोटो PNG लगा के आप अपना ग्रुप पोस्टर तैयार कर सकते हो। इसके लिए प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे और जहाँ भी फ़ोटो PNG सेव करके रखा हुआ है वहाँ से हम लोग फ़ोटो PNG सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे इसको बड़े वाले बिंदु पर क्लिक करके इसको थोड़ा सा छोटा कर देंगे, उसके बाद ओके कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे बड़े वाले बिंदु पे क्लिक करेंगे और इसको छोटा करते जाएंगे जितना भी हमें चाहिए साइज़, और इसको थोड़ा सा छोटा कर देंगे। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने एक फ्रेम में एक फ़ोटो PNG ऐड कर दिया है। दोस्तों इसी प्रकार से हम लोग बाकी के फ्रेम में भी फ़ोटो PNG ऐड करके अपना ग्रुप पोस्टर तैयार कर सकते हैं। अब दोस्तों इस पोस्टर को हम लोग गैलरी में कैसे सेव करें, इसके लिए शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, इमेज फॉर्मेट में JPG या PNG सिलेक्ट करेंगे, क्वालिटी डायमेंशन में अल्ट्रा सिलेक्ट करेंगे और सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों इस प्रकार से हमारा पोस्टर गैलरी में सेव हो जाएगा। दोस्तों इसी प्रकार से आप लोग को किसी फेस्टिवल का या अपने शॉप का बैनर बनवाना है तो कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा, जिससे आप लोग मोबाइल से ही पोस्टर बना सको। दोस्तों वीडियो अगर आप लोग को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद, जय भारत।